अभी अभी दिल्ली से एक बड़ी खबर आ रही है। खबर ये है कि लालू प्रसाद से मिलने के लिए राहुल गांधी पहुंचे हैं और राहुल गांधी तब पहुंचे हैं जब उन्हें आज सुप्रीम कोर्ट से सुप्रीम राहत मिली है। आपको बता दें कि लंबे से लगभग डेढ़ सौ दिनों के आसपास 130 दिन से ऊपर हो गए राहुल गांधी की सदस्यता समाप्त हुए और इसको लेकर के राहुल गांधी और पूरी कांग्रेस बहुत चिंतित थी। इतना ही नहीं, विपक्ष भी काफ़ी चिंतित था कि विपक्ष का नेता ही जब अयोग्य घोषित हो गया है तो क्या होगा। इन सारी बातों को लेकर के एक तरफ जहां राहुल गांधी की अनुपस्थिति में नीतीश कुमार पूरे विपक्ष को एकजुट करने में लगे हुए थे और भारतीय जनता पार्टी की नीतियों को लेकर के जमकर विरोध किया जा रहा था। इसी बीच आपको बता दें कि लालू प्रसाद और नीतीश कुमार सोनिया गांधी से मिलने भी गए थे और मुलाकात के बाद जो पिछली तलखियां थी उसे समाप्त किया गया। सोनिया गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे से मुलाकात के बाद एक बार फिर से पटरी पर लाया गया और भारतीय जनता पार्टी और मोदी विरोधी गठबंधन को बनाने की तैयारी शुरू हो गई। नीतीश कुमार ने इस पर बहुत मेहनत किया। अब इस तैयारी को अभी स्टार्ट ही हुए थे कि इस बीच में राहुल गांधी पर एक बड़ा फैसला आ गया और उनकी सदस्यता समाप्त हो गई। उन्हें मोदी सरनेम वाले केस में दो साल की सज़ा हो गई, जो सबसे मैक्सिमम सज़ा होती है, और उसके बाद उनकी सदस्यता भी तत्काल 24 घंटे के अंदर में समाप्त हो गई। उसके बाद कहा यह जा रहा था कि नीतीश कुमार ही अब इस गठबंधन के कर्ता धर्ता है, वही उसके भविष्य है। लेकिन अचानक से जब ये सब कुछ चल रहा था, उसी बीच में सुप्रीम कोर्ट में जब राहुल गांधी की याचिका दाखिल की गई और राहुल गांधी ने सुप्रीम कोर्ट को ये बताने की कोशिश की कि उन पर जो लगाए गए हैं आरोप और उनकी सदस्यता जो समाप्त की गई है वो ठीक नहीं है। इस बात को संज्ञान में लेते हुए सुप्रीम कोर्ट ने तिथि तय की थी और चार तारीख जो लगातार चर्चा में था, उनको राहुल गांधी को सुप्रीम कोर्ट से बड़ी राहत मिली। उसके बाद से उनकी सदस्यता भी बरकरार हो जाएगी और आगे रणनीतिक रूप से बहुत सारी बातें देखने को सामने मिलेगी। जब राहुल गांधी लालू से मिलने के लिए मीसा भारती के आवास पर पहुंचे तो वहां तेजस्वी यादव भी मौजूद थे। तेजस्वी यादव की मौजूदगी में सारी स्ट्रेटजी और सारी रणनीति बनाई जाने लगी। इसके बाद आपको बता दें कि सब कुछ एकदम पूरी तरह से साफ नजर आ रहा है। सबको इस बात के लिए अब कहीं ना कहीं इस दिखाया जा रहा है कि खेल अब दूसरे एंगल पे चला गया है। एक तरफ जहां राहुल गांधी दो मीटिंग के बाद और दोनों मीटिंग में मौजूद रहे, उसके बाद अब तीसरी मीटिंग से पहले राहुल गांधी को राहत मिलना एक बड़ी खबर के तरफ संकेत कर रहा है। वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि अगर ऐसा होता है तो राहुल गांधी और लालू प्रसाद की मुलाकात को कई मायनों में देखा जा सकता है। पहला मायने तो ये है कि राहुल गांधी को जिस तरह से लालू प्रसाद ने कहा था कि वो आगे बढ़ें, हम उनके साथ हैं, तो कहीं ऐसा हो कि उस गठबंधन जो इंडिया गठबंधन बड़ा है उसको राहुल गांधी लीड करें और लालू प्रसाद और तेजस्वी यादव उसका बैकअप करें, या फिर राहुल गांधी से ये आग्रह किया गया कि नीतीश कुमार को लीड करने दें, जब वक्त आएगा तो प्रधानमंत्री का फैसला होते समय एक बार फिर से विचार किया जाएगा। लेकिन तत्काल जिस तरह की चीज़ें सामने आ रही हैं और राहुल गांधी राहत मिलने के बाद सबसे पहले लालू प्रसाद से मिलने गए हैं, इसके कई मायने निकाले जा सकते हैं। अब देखना दिलचस्प होगा कि राहुल गांधी और लालू प्रसाद के मुलाकात के बाद क्या कुछ निकल करके सामने आता है। हालांकि राजनीतिक लोग अपनी जो असली बात होती है उसे बाहर नहीं लाते हैं, लेकिन हमारे सूत्र बता रहे हैं कि राहुल गांधी और लालू प्रसाद की मुलाकात, जिसमें कहा जा रहा है कि तेजस्वी यादव और मीसा भारती का मौजूद होना बहुत सारी कहानियों को जन्म दे रहा है। अब देखना होगा कि नीतीश कुमार इस पर कैसे रिएक्ट करते हैं। क्या नीतीश कुमार को इस मुलाकात के बाद एक बड़ा झटका लगने वाला है? जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ, खबरें लगातार जारी।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।